Reet mains admit card 2023 kaise download kare. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आपको अपने जो admit card download करने हैं। एंड 17 फरवरी यानी कि आज के दिन से हमारे जो एडमिट कार्ड्स हैं वो download करने की ऑप्शन देखने को मिल चुकी है। किस वेबसाइट पे जाके आपको विजिट करना है, यदि आपको वेबसाइट नहीं मिली ढूंढने के लिए तो मैंने इसकी आपकी सुविधा के लिए जो है इसका लिंक निकाल के आपको कमेंट बॉक्स में ही दे दिया है। जैसे आप सभी क्लिक करेंगे आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर जाएंगे। अदरवाइज़ मैं जो है आपको खुद ही बता देता हूँ क्या आपको टाइप करना है गूगल पे। तो स्वागत है गाइस आप सभी का मेरी इस वीडियो पे। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड प्लस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि हम इसी तरीके की कोई यूज़फुल वीडियो आप सभी के लिए अपलोड करें तो आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन पहुँचने चाहिए। आपको सभी को क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको जस्ट इस तरीके से देखने को मिल जाता है admit card four and यहाँ पे अपनी जो एंड यहाँ पे जो admit card download करने की जो ऑप्शन थी वो यहाँ पे पाँच बजे से ही एक्टिवेट कर दी गई थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। सब बताने वाला हूँ कहाँ से जाके आपको विजिट करना है, कैसे आपको प्रोसेस करना है फॉलो, ताकि आपका जो admit card है वो सक्सेसफुली download हो जाए। बताना चाहूँगा दोस्तों आज जो है सतारह फरवरी हो चुकी है। बहुत से लोग यहाँ पे आज सुबह से ही ट्राई कर रहे थे कि admit card kaise download किया जाए। तो मैं बताने वाला हूँ दोस्तों अभी जो है यहाँ पे admit card का जो पोर्टल है वो सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। यहाँ पर जाके ईजिली आप जो अपने एडमिट कार्ड्स download कर सकते हैं। एंड इस वेबसाइट का ऑफिशियल लिंक निकाल के मैंने आपको कमेंट बॉक्स में दे दिया ताकि आपको ढूंढना ना पड़े। जस्ट आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आप सभी के सामने यही विंडो ओपन हो जाएगी। एंड देख लो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। आपको गाइस अभी मैं गूगल के ऊपर बता दूंगा कैसे आपको टाइप करना है। एंड यहाँ पे आपको अपनी एप्लीकेशन नंबर डालनी है, सेलेक्ट डेट ऑफ बर्थ करनी है, फिर आपको कैप्चा कोड एंटर करने के बाद यहाँ पे जो है गेट admit card पे क्लिक करेंगे तो आपका admit card download हो जाएगा। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कौन सी वेबसाइट पर जाके आपको विजिट करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पे बैक कर देता हूँ एंड कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैं चला जाता हूँ ताकि आप डायरेक्टली जो खुद ही यहाँ पे गूगल पे जाके टाइप करें। तो गूगल पे गाइस आपको लिखना है requirement dot Rajasthan dot G O V dot in, ठीक है। तो आपको यही टाइप करना है। मैं आपको स्क्रीन पर भी मेंशन कर देता हूँ क्या टाइप करना है आपको गूगल पे। एंड गूगल पे जैसे ही टाइप करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से काफ़ी सारी विंडोज़ आएंगी सर्च रिजल्ट, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। मैं आपको बता जो आपको यहाँ पे फर्स्ट पे देखने को मिल जाता है get admit card 108, get admit card 107। तो इस तरीके से काफ़ी सारे आपको जो देखने को मिलेंगे। अब आपको खुद ही चेक करना है दोस्तों। फॉर एग्जांपल आप 108 को क्लिक करना तो आप सभी के सामने इस तरीके से विंडो ओपन होगी। अदरवाइज आप सभी यहाँ पे मैं बैक कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल हम जो यहाँ पे 107 को क्लिक करते हैं तो आप सभी के सामने इस तरीके से विंडो ओपन होगी, ठीक है। अब आप सभी देख लो जो भी आपका गाइस यहाँ पे पेपर हुआ था, जो भी आपने यहाँ पे चेक करना ना अपने अकॉर्डिंग जो आपका यहाँ पे है admit card जिस लिस्ट में शो करा है वही पे आपको क्लिक करना है। इस तरीके से जूम करना है, ठीक है। एंड मैं कोशिश करूँगा इसी का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, अगर मैं भूल जाऊँ कमेंट बॉक्स में इसका लिंक देना तो डायरेक्टली आप गूगल पे चले जाना, जो मैंने बताया है requirement dot Rajasthan dot G O V dot in, ये आप तो खुद ही गाइस आप सभी के सामने इस तरीके से विंडो ओपन हो जाएगी। एंड यहाँ पे आपको नेक्स्ट का पेज भी देखने को मिल जाता है। तो फॉर एग्जांपल हमें जो है यहाँ पे गेट admit card पे क्लिक करना है। देख लो आपको काफ़ी सारी जो यहाँ पे गेट admit card करके ऑप्शन देखने को मिलेंगी। जो भी आपका admit card जिस लिस्ट में है वही आपको सेलेक्ट करनी है। फॉर एग्जांपल मैं एक कोई भी सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। जैसे जैसे भी क्लिक करेंगे तो आप सभी देख लो इस तरीके से आ जाती है। प्री एग्जाम वगैरह जो यहाँ पे शो करा है, यहाँ पे आपका जो भी है इस तरीके से आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। एंड सेलेक्ट करने के बाद अब बारी आती है एप्लीकेशन नंबर। जो आपकी एप्लीकेशन नंबर होगी वो आपको खुद ही पता होगी। यहाँ पे आप टाइप कर देना, सेलेक्ट डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करना है and select date of birth करके आपको जो है यहाँ पे लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट है अगर आपका यहाँ पे कैप्चा कोड बार बार गलत हो जाता है तो सिंपली आप यहाँ से रिफ्रेश भी कर सकते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों सारी डिटेल टाइप करने के बाद फाइनल आपको जो है गेट admit card पे क्लिक कर देना है। गेट admit card पे क्लिक करते ही आपका जो यहाँ पे admit card है वो शो हो जाएगा, download कर सकते हैं ईजिली अपने एंड्रॉइड डिवाइस में। तो जस्ट आपको क्या करना है, जाना है गूगल पे, वहाँ पे लिखना है requirement dot Rajasthan dot G O V dot in and ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे ही जाएंगे आपको खुद ही यहाँ पे ढूंढ लेना है जो भी आपका जिस लिस्ट में जो है आपको यहाँ पे admit card शो कर रहा है। तो बहुत ही आसानी से आप इस तरीके से ऑफिशियल वे मैंने आपको बता दिया है एंड ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पे बहुत सी वेबसाइट बताई जाती है कहाँ पे जाके आपको ढूंढना कोई क्लियर नहीं बताता। इवन गाइस यहाँ से आप लॉगिन भी कर सकते हैं, देख लो आपको यहाँ पे लॉगिन एंड होम दोनों मिल जाती हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना जिनको भी अपना admit card download करना है। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.